Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज मैं आपके सामने एक टर्न अराउंड बिजनेस की बात कर रहा हूं, यानी कि टर्न अराउंड बिजनेस यानी कि यू टर्न की यू टर्न जिस कंपनी के बिजनेस ने यू टर्न लिया है उस कंपनी की बात करूंगा, यानी कि Xchanging Solutions Limited की बात कर रहा हूं। पहले ये कंपनी ऑलमोस्ट ये समझो कि बिल्कुल अपने निचले स्तर पर चल रही थी, समझो ख़त्म कंपनी थी, लेकिन वापस से अचानक से इस कंपनी के अंदर एक रिवाइवल स्टार्ट हो गया है। इसकी वजह से इसके शेयर प्राइस में काफ़ी सारा जंप देखने को मिल रहा है। नौ निन्यानवे रुपये निन्यानवे रुपये दस पैसे का इसका करंट प्राइस इस समय चल रहा है। Xchanging Solutions Limited की बात करेंगे तो ये IT services को प्रोवाइड करती है, कहाँ ऑपरेशन करती है, इंडिया के अंदर है, एंड एंड इंटरनेशनल प्रेजेंस भी है इनकी, इंटरनेशनल में भी है, कहाँ कहाँ है। इसके साथ साथ सब्सिडरी इनकी यूएसए में भी है, सिंगापुर में है और यूके के अंदर है। अगर मैं बात करूंगा इसके मार्केट कैप की तो एक माइक्रो कैप कैटेगरी की कंपनी है, 1104 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करेंगे निन्यानवे रुपये दस पैसे का है। एक्चुअली इस तरीके की कंपनी लाने का पर्पस क्या होता है, देखिए Infosys, TCS, Wipro, Kotak Mahindra, HDFC, Trident, ये सबको पता है। क्या नहीं पता है कुछ इस तरीके की छुपा रुस्तम कंपनियां। ये कब कंपनी बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ रुपये पहुँच जाती है, इन्वेस्टर सोचता है यार काश मुझे चालीस पचास रुपये की जब ये कंपनी थी तब पता चलता। तो इसी सब्जेक्ट में आप एक्सप्लोर करते रहो चीज़ें, जितना आपको मार्केट में या यूट्यूब पे जितना ज़्यादा एक्सप्लोर करने को मिले, जितने ज़्यादा टर्न अराउंड बिजनेस वाली कंपनी मिले या जितना ज़्यादा मल्टी बैगर कैटेगरी वाली कंपनीज आप अगर आपको मिलती हैं तो सिंपल है, यूट्यूबर के नाम से एक वॉच लिस्ट प्रिपेयर कर लो, CKD फाइनेंस के नाम से आप वॉच लिस्ट प्रिपेयर कर लेना। और जब वॉच लिस्ट प्रिपेयर करोगे तो उसमें ना धीरे धीरे ही कंपनी ऐड करते जाओ, रोज़ ट्रैक करोगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके की कंपनीज आगे जंप देते हुए देखने को मिलती हैं। ठीक है, करंट प्राइस निन्यानवे रुपये दस पैसे का चल रहा है इसका। हाई की बात करेंगे एक सौ छब्बीस रुपये का, भाई साहब एक सौ छब्बीस रुपये का इस कंपनी ने हाई लगाया, इक्यानवे रुपये, इक्यावन रुपये, फिफ्टी वन रुपीज़ सिक्सटी पैसे का इसने लो लगाया। इक्यावन रुपये से निन्यानवे रुपये की जर्नी देख लें तो भी अभी ऑलमोस्ट ये कंपनी डबल पे ही खड़ी है। स्टॉक के पीई की बात करेंगे 48.40 का है, जो कि ज़्यादा दिख रहा है। बुक वैल्यू की बात करेंगे छियालीस रुपये का है। ये कि अच्छी चीज़ है कि कंपनी अपने बुक वैल्यू के पास में ही मिल रही है। डिविडेंड यील्ड की बात करेंगे 15.10%। भाई साहब साल में 15% तो ये डिविडेंड देते हैं, ऐसा नहीं है मेरे भाई। इन्होंने 2023 के अंदर पंद्रह रुपये अनएक्सेप्शनल कुछ सर्कमस्टेंसेस हुए कंपनी के अंदर, जिसकी वजह से ये पंद्रह रुपये कंपनीज, कंपनीज के शेयर होल्डर्स को डिविडेंड दे पाए। पंद्रह रुपये इन्होंने प्रति शेयर, यानी कि सौ रुपये अगर इसका कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है तो पंद्रह रुपये उस कंपनी ने डिविडेंड इन्वेस्टर्स को बांट दिया। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा ये कंपनी लाइमलाइट में आ गई। Return on capital employ, return on equity की बात करेंगे तो 20% से बहुत नीचे है। और स्पेशली अगर आईटी सेक्टर में अगर कोई कंपनी काम करती है या आईटी से रिलेटेड, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड अगर कोई कंपनी काम कर रही है, तब आपको देखना चाहिए return on capital employ, return on equity दोनों 20% से ऊपर। पर सोच के देखो, अगर ये इस कंपनी का अगर 20% से ऊपर अगर return on capital employ, return on equity होता तो मेरे भाई ये शेयर प्राइस निन्यानवे रुपये ना होता। ठीक, अब चूंकि ये कंपनी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, वापस से टर्न अराउंड हुआ है बिजनेस के अंदर, तो अब ये धीरे धीरे return on capital employ, return on equity बढ़ेगी और जब तक ये बढ़ेगी तब तक शेयर प्राइस काफ़ी ऊपर निकल चुका होगा। फेस वैल्यू की बात करेंगे दस रुपये चल रहा है, यानी कि आपको स्प्लिट भी यहाँ से देखने को मिलेगा। स्टॉक के पीई की बात करेंगे तो देखिए टाटा इलेक्सी का बासठ का है, परसिस्टेंट सिस्टम्स का सैंतालीस का है, ओरेकल फाइनेंशियल सर्विसेज का अठारह है। ओरेकल अगर किसी के पास कंपनी है तो उसे मेरे ख्याल से होल्ड करना चाहिए क्योंकि बेहतरीन कंपनी है, सही वैल्यूएशन पर खड़ी है। केपीआईटी टेक्नोलॉजी का देखो सत्तर का है। इसके हिसाब से अगर हम Xchanging Solutions को बात करेंगे तो केवल अड़तालीस का पीई है मेरे भाई, जो कि बहुत डिसेंट दिखता है यहाँ से। इसके साथ साथ सेल्स की बात करेंगे तो सितंबर क्वार्टर के इसके रिजल्ट आ चुके हैं, तो सेल्स देखिए चवालीस करोड़ से तैंतालीस करोड़ हो गई, यानी कि सेल एक करोड़ से कम हुई सितंबर में, और वहीं एक्सपेंडिचर दो करोड़ से बढ़ गया। इसके साथ साथ क्या हुआ, फिर भी कंपनी का जो नेट प्रॉफिट इन्होंने सितंबर क्वार्टर में दिया है वो है चौदह करोड़ का। लास्ट क्वार्टर में नौ करोड़ का नेगेटिव था नेट प्रॉफिट और इस बार चौदह करोड़ का पॉजिटिव है, यानी कि बहुत बड़ा जंप देखने को मिला है। इसी वजह से शेयर प्राइस में भी ऐसा लगता है कि आने वाले समय में जंप देखने को मिल सकता है। जहां ईपीएस ऑलमोस्ट नेगेटिव था वहां पर 1.24 का ईपीएस पॉजिटिव हो गया है, तो इस कंपनी पर नज़र रखना मेरे भाई, ठीक है। इसके साथ साथ शेयर कैपिटल की बात करेंगे, सितंबर 2023 के अंदर शेयर कैपिटल देखो लगातार मेंटेन करके रखा हुआ है 111 करोड़ की। रिजर्व्स कंपनी के कम हो गए पाँच सौ पैंसठ करोड़ से 400 करोड़। अब ये बाकी एक सौ पैंसठ करोड़ कहाँ गया, ये डिविडेंड के अंदर चला गया, क्योंकि डिविडेंड का पेमेंट फ्री रिजर्व से किया जाता है। ये चीज़ें आपको नहीं पता है तो कृपया करके सीए इंटर वाले किसी भी स्टूडेंट से आप पूछ सकते हो, या सीए फाइनल वाला स्टूडेंट है या ऑलमोस्ट सीए मिल जाए पूछ सकते हो आप उससे। लॉन्ग टर्म बोरोविंग्स की बात करेंगे तो कंपनी के अंदर ये भी एक अच्छा पॉइंट है कि company almost debt free, almost छोड़ दो जीरो है। लीज लाइबिलिटी है कंपनी के अंदर केवल 1.17 करोड़ की। इसके अलावा कंपनी के अंदर कुछ अदर्स बोरोविंग्स भी नहीं है। ऑलमोस्ट कंपनी के पास एक डेढ़ करोड़ की लीज लाइबिलिटी है। इसके अलावा कंपनी के अंदर कुछ भी खराब है नहीं। वहीं कंपनी का जो कैश फ्लो है वो भी पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। ऑपरेटिंग एक्टिव ऑपरेटिंग जो एक्टिविटी से कैश फ्लो आता है, यानी कंपनी के कोर बिजनेस से इस बार कुछ अच्छा ही इनको देखने को मिला है। इन्वेस्टिंग पर भी कंपनी ने फोकस किया है। फाइनेंसिंग पे मतलब कंपनी के पास डेट है नहीं तो फाइनेंस में क्या ही कुछ खर्चा होगा। डेटर डेज की बात करेंगे, जहां 31 दिन के हुआ करते थे वहां मार्च 2023 के अंदर 16 दिन के डेटर डेज बचे, यानी कि ये कंपनी भाई साहब बहुत तगड़ा काम कर सकती है। कंपनी के अंदर केवल मुझे एक चीज़ अभी तक खराब लगी है, वो है return on capital employ, return on equity twenty percent से नीचे है, पर फिर भी वो आठ नौ एट और नाइन रुपीज़ के आसपास return on capital employ, return on equity, जो कि भाई साहब बहुत सटीक दिख रहा है यहाँ से। कंपनी के अंदर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट ये भी है कि प्रमोटर्स की होल्डिंग पचहत्तर परसेंट है। प्रमोटर पचहत्तर परसेंट दाब के बैठे हुए हैं, पचहत्तर परसेंट से ऊपर ले नहीं जा सकते, तो शायद अगर ले जा सकते, क्योंकि सभी की तरफ से स्पेसिफिक गाइडलाइंस है कि प्रमोटर को अपनी होल्डिंग पचहत्तर परसेंट तक लानी होती है। इसीलिए कई बार आपने ऐसी कंपनीज का ओ एफ एस सुना होगा, ऑफर फॉर सेल लेके आते हैं, जिनका पचहत्तर परसेंट से ऊपर का प्रमोटर होल्ड करके चलते हैं, ठीक है। यानी कि सभी का मानना है कि 25 परसेंट फ्लोट होना चाहिए मार्केट में शेयर्स का। एफ की बात करेंगे तो पॉइंट वन वन परसेंट का एफ होल्ड करके चल रहे हैं मेरे भाई, यानी कि एफ ने स्टेक सितंबर क्वार्टर के अंदर बढ़ाया है। डी की बात करेंगे पॉइंट टू नाइन परसेंट का डी I S continuously पिछले दो क्वार्टर से मेंटेन करके चल रहे हैं। पब्लिक का स्टेक भी कम कंपनी के अंदर हुआ है, क्योंकि पिछले तीन चार महीने में इस कंपनी ने रिजल्ट बना के नहीं दिया, इस वजह से कुछ पब्लिक निकलने की कोशिश करी है पॉइंट जीरो एट परसेंट के हिसाब से। ऑल इन ऑल बात करेंगे return on capital employ return on equity ही खराब दिख रहा है, बाकी कंपनी के पास कोई डेट है नहीं, कंपनी के अंदर टर्न अराउंड बिजनेस है, पंद्रह परसेंट का यानी कि पंद्रह रुपये का डिविडेंड इन्होंने 2023 के अंदर दिया है इन्वेस्टर्स को, इससे पहले डिविडेंड नहीं दिया था, ठीक है। इसके साथ साथ कंपनी का जो डेटा डेज है वो भी कम हुआ है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ दिख रहा है। कंपनी का पॉजिटिव कैश फ्लो भी है। कंपनी के पास प्रमोटर की होल्डिंग पचहत्तर परसेंट है, यानी कि प्रमोटर को अपनी कंपनी के ऊपर पूरा भरोसा है, तो डेफिनेटली फिर इन्वेस्टर्स को बनता ही है कि भरोसा करना, और ना केवल भरोसा बल्कि पब्लिक देख लो चौबीस twenty four point six zero percent public hold करके चल रही है। एफ I I का भी कंपनी के अंदर भरोसा इंटैक्ट है, क्योंकि एफ I I जब कंपनी के अंदर एंट्री करते हैं तो वो सौ दो सौ परसेंट लेने के लिए एंट्री नहीं करते हैं, उनको चाहिए होता है तीन सौ चार सौ परसेंट भाई साहब। तो आप इस तरीके से देखो, डी I S का भी थोड़ा बहुत कंपनी के अंदर इंटैक्ट है, ठीक है। तो Xchanging Solutions Limited आप वॉच लिस्ट में ऐड करो और इसको धीरे धीरे ट्रैक करो, क्योंकि जब आपके अंदर भरोसा जागेगा तभी आप कुछ एक्शन लोगे। फिर भी किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करने से पहले एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर पूछना, ठीक है। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम, बहुत बहुत धन्यवाद।